नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति अपने जीवन में अपार सफलता हासिल करना चाहता है, लेकिन उस सफलता को हासिल करने के लिए किन पद चिन्हों पर चलना है इसके बारे में उसको ज्ञान नहीं होता। आज जो ज्ञान मैं आपको बताने जा रहा हूं वो अपने घर में, अपने परिवार में शायद आप में से हर व्यक्ति बचपन से सुनता आ रहा है। श्री तुलसीदास जी द्वारा रचित हनुमान चालीसा में 40 श्लोक हैं और इन 40 श्लोकों में वो शक्ति है जो आपको आपके जीवन में अपार सफलता हासिल करा सकती है। तो हनुमान चालीसा में पहला जो दोहा लिखा हुआ है, श्री गुरु चरण सरोज रज निज मुनि मुकुर सुधार। मतलब आप अपने जीवन में अपने गुरु से हमेशा ज्ञान प्राप्त करने के लिए अपने अंतर मन को शीशे की तरह जिस पर धूल जमी हुई है उस धूल को साफ करें। अपने गुरु द्वारा दिए गए ज्ञान को अपने जीवन में अनुग्रहित करें, अनुपूरित करें उसका, और अपने जीवन में अपार सफलता हासिल करें। क्योंकि गुरु जिन पद चिन्हों पर चलने के लिए आपको बताते हैं वो पद चिन्ह उस अनुभव के आधार पर उन्होंने प्राप्त किए होते हैं जिन्होंने अपने अध्ययन के माध्यम से, अपने अनुभव के माध्यम से पूरे जीवन में वो हासिल किए हैं। इसीलिए गुरु द्वारा बताए गए पद चिन्हों का अनुकरण करने के लिए और गुरु से बहुत सारी चीज़ों को ग्रहण करने के लिए, सीखने के लिए आपको अपने मन रूपी उस शीशे पर जो धूल जमी हुई है उसको साफ करनी है और अपने अंतर मन को गुरु के चरणों में समर्पित करना है। तो जो दूसरा श्लोक है उसमें जो बात कही गई है उसके बारे में आपको बताता हूँ। कंचन बरन विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। मतलब हनुमान जी का जो शरीर है वो सोने की तरह वज्र के समान है, वो सोने की तरह चमकीला है और बलिष्ठ है। और साथ ही साथ ये कहा गया है कि कानन कुंडल कुंचित केसा, मतलब उनके कानों में कुंडल हैं और उन, उन, उनके केस जो हैं वो सवरे हुए हैं, सुलझे हुए हैं, कढ़े हुए हैं। ठीक उस तरह से आप अपने Business में यदि अपार सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपको अपनी पर्सनैलिटी में वो स्पार्क लाना होगा जिससे आप अपने कंज्यूमर को, अपने ग्राहक को, अपने क्लाइंट को प्रभावशाली तरीके से प्रभावित कर सकें। क्योंकि जब आप अपने कंज्यूमर को प्रभावित कर पाएंगे तभी आप आसानी से अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस को उसको सेल कर पाएंगे। इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है कि आपकी पर्सनैलिटी में वो स्पार्क होना चाहिए जो सामने वाले व्यक्ति को आसानी से प्रभावित कर सके। तो जो इसमें कहा गया है कि विद्यावान गुणी अति चातुर, आप विद्यावान बने, गुणी बने, चातुर बने और राम काज करबे को आतुर। अपने कंज्यूमर के लिए हमेशा उसके काम से संबंधित सुविधाएं देने में, उसके काम को करने में हमेशा तत्पर रहें। जब आप बहुत अच्छे तरीके से अपने कंज्यूमर के काम को अतिशीघ्र करने का प्रयास करेंगे तो आपकी विद्या, आपके गुण और आपकी चतुराई के माध्यम से आप कंज्यूमर के साथ मिलकर अपने Business को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक लेकर जा सकेंगे।
कि प्रभु चरित्र सुनबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। इसमें कहा गया है कि प्रभु जो कहा गया है वो कंज्यूमर को कहा गया है। जब आप कॉर्पोरेट चालीसा के माध्यम से आप ये समझते हैं कि जो आपका प्रभु है, मतलब आपका ग्राहक है, आप उसकी सभी बातों को सुनने के लिए तैयार हैं, तो आप अपने ग्राहक के मन में अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विस, अपने ब्रांड और अपनी छवि को स्थापित कर पाते हैं, जिसकी वजह से जैसे ही आपके कंज्यूमर के मन में उस प्रोडक्ट से संबंधित कोई जिज्ञासा होती है तो वो तुरंत आपसे संपर्क करता है, या उसके साथ संबंधी रिश्तेदार या कोई भी जानकार उस तरह के प्रोडक्ट के बारे में जानकारी चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, इंफॉर्मेशन चाहते हैं, तो वो सबसे पहले आप ही का रेफरेंस अपने लिंक एंड रिलेशन को प्रोवाइड करता है, जिससे आप रेफरल Business भी आसानी से जनरेट कर सकते हैं। जो अगला दोहा है वो हमें सिखाता है, उसमें कहा गया है कि प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही, जलधि लांग गए अचरज नाही। और प्रभु आपके कंज्यूमर हैं, आपके ग्राहक हैं, और आपके ग्राहक से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी रिक्वायरमेंट जब आप अपने मन में रख लेते हैं, जैसे मुद्रिका के बारे में कहा गया कि हनुमान जी ने उस मुद्रिका को अपने मुंह में रख लिया और उसको लक्ष्य के रूप में कि मुझे सीता माता तक उसको पहुंचाना है, इस लक्ष्य को ध्येय को लेते हुए वो पूरा का पूरा जलधि लांग गए अचरज नाही, एक पूरा का पूरा समुद्र लांग कर लंका में पहुंच गए, माता सीता के पास पहुंच गए। ठीक उस तरह से जब आप अपने ग्राहक की प्रॉब्लम, रिक्वायरमेंट, कंप्लेन या किसी भी तरह की बात को सुनकर, समझकर उसके ऊपर पूर्ण रूप से प्रयास करते हैं, तो आप आसानी से वो जो कठिन समुद्र है, मतलब रेफरेंसेस का जो समुद्र है, उसको लांघ सकते हैं। इतने सारे रेफरेंसेस अपने कंज्यूमर के माध्यम से ले सकते हैं, जिससे आप अपने Business को बहुत आसानी से डेवलप कर सकते हैं। इसीलिए हमेशा ध्यान रखें कि प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही और जलधि लांग गए अचरज नाही। यदि आप एक्सपोनेंशियल ग्रोथ करना चाहते हैं तो कंज्यूमर को हमेशा प्रभु राम की तरह ट्रीट करें। और हमने बचपन से ही सुना है कि ग्राहक तो भगवान होता है। हनुमान चालीसा में ये बताया गया कि सूक्ष्म रूप धरि सिया ही दिखावा और विकट रूप धरि लंक जरावा। हनुमान जी तो वो वही थे, लेकिन कहाँ, किस तरह का, किसके सामने कैसा व्यवहार करना है, ये हनुमान जी से आपको सीखना होगा। सीता माता के सामने उन्होंने अपना सूक्ष्म रूप धरा, बहुत छोटे बनकर दिखाया, लेकिन रावण के सामने बहुत विशाल बन के दिखाया। मतलब आप पॉजिटिव चीजों के साथ सूक्ष्म बनकर उसको ज्यादा से ज्यादा ग्रहण करने का प्रयास करें, और जहां समस्याएं हों उस समस्या के आकार से अपने आप को एक विशाल रूप के अंदर ढाल लें, ताकि आप आसानी से समस्या को छोटा समझकर हल कर सकें। ठीक उस तरह से जैसे हनुमान जी ने अपनी विशाल काया को रावण के सामने बहुत बड़ा प्रस्तुत किया और रावण को छोटा महसूस कराया और एक छोटी समस्या को आप आसानी से हल कर सकते हैं। इसीलिए किस जगह, किस व्यक्ति के साथ, किस समय पर कैसा व्यवहार करना है, इसको ज़रूर अपने जीवन में अनुग्रहित करें, अंकुरित करें और इसका अनुकरण करें। वो सिद्धांत जो मैंने हनुमान चालीसा से सीखे और क्योंकि मैं एक Business trainer हूँ, मैंने उसकी प्रिडिक्शन, मैंने उसकी एक्सप्लेनेशन अपने शब्दों में कॉरपोरेट हनुमान चालीसा के रूप में आपके सामने प्रस्तुत की। यदि आपको ये पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि किस दोहे से आपके जीवन में बहुत अधिक बदलाव आया है। और साथ ही साथ हनुमान चालीसा का निरंतर जाप करें। जो व्यक्ति अपने जीवन में हनुमान चालीसा का निरंतर जाप करता है, उसको पढ़ता है, उसको उसका अनुकरण करता है, अपने जीवन में उन सिद्धांतों को लगाता है, वो हमेशा अपार सफलता हासिल करता है। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जीवन में बहुत अधिक तरक्की करें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।